सो गाइस आप लोगों की बहुत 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 ज़्यादा फरमाइश है। मैंने आज सोचा कि मैं क्यों ना आप लोगों के लिए vlog बना ही लेती हूँ। तो गेस करें कि मैं कौन सा आज vlog बनाने वाली हूँ। Hello everyone, this is me Hamia Moin and welcome back to my YouTube channel. So guys, आप लोगों की बहुत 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 ज़्यादा फरमाइश है। मैंने आज सोचा कि मैं क्यों ना आप लोगों के लिए vlog बना ही लेती हूँ। तो गेस करें कि मैं कौन सा आज vlog बनाने वाली हूँ। तो जल्दी से कमेंट में आप लोग गेस करें कि कौन सा vlog है जो आप लोग देख रहे हैं। आज जो है आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपने room का tour. सो जल्दी से आ जाए मेरे room में। Come on guys, welcome to my room. तो आ जाए, अभी हम चलते हैं अपने room में। So guys, this is my room. मुझे बहुत ही ज़्यादा जो है ना सिंपलिसिस्ट सी मैं लड़की हूँ, बहुत ज़्यादा सिंपल सिंपल सी चीज़ें मुझे अच्छी लगती हैं। मुझे बहुत ज़्यादा भरा हुआ कमरा अच्छा नहीं लगता है। तो सबसे पहले आ जाएं, ये आप लोग मेरी देखें वैनिटी। वैनिटी जो है मेरी बहुत ही जो है ना क्लीन है। मैंने यहाँ पर सारे अपने नेल पेंट्स रखे हुए हैं, मेरे मेकअप ब्रशेज हैं, क्या ये मेकअप ब्रशेज वगैरह, पेंसिल्स हैं और इसमें भी जो है मेरी पेंसिल्स और लिप ग्लॉस वगैरह हैं। सो गाइज, अगर आप लोगों को वैनिटी tour पूरा चाहिए ना तो यार वो कमेंट सेक्शन में बोले, मैं एक वैनिटी tour जो है मेरा वो आपका कंप्लीट आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। सो गाइज, अभी यहाँ पर जो है ये मेरी वैनिटी है, इसमें मेरा सारा कंप्लीट मेकअप का जितना भी सामान है वो सब इस वैनिटी में है। और उसके बाद जो है यहाँ पर अक्सर बैठ के मैं ना जो है आप लोगों को इस जगह का आइडिया होगा कि इस जगह पे अक्सर जो है मेरी पिक्चर्स होती हैं, तो मुझे ये जगह बहुत ज्यादा ना मतलब पसंद है। सो इधर मैं बैठ कर जो है यहाँ पर मैं मेकअप करती हूँ और मेरा मेकअप वगैरह पड़ा हुआ है। और इधर जो है ना यहाँ पर जो भी मेरा कोई शूट हो या अगर मैंने ए, कोई वैसे मेकअप करना हो किसी पार्टी वगैरह के लिए, किसी ओकेजन के लिए, तो ये मेरा वो मेकअप है। ये मैंने जो है ना सारा सॉर्ट करके रखा हुआ है, जो मुझे रिक्वायर्ड होती है चीजें, ये चीजें वो मैंने इधर रख ली हुई हैं, ठीक है। और ये तो सारी जितनी भी गर्ल्स हैं ना उन सबको आइडिया होगा कि यार मेकअप के टाइम पे ना हमें लाइट की बहुत ज्यादा जरूरत होती है और लाइट ना हो तो हमसे मेकअप नहीं होता। तो मैंने यहाँ पर ना यूं लाइट्स लगा ली थी ताकि जो है मेकअप के टाइम पे मुझे अपना फेस बड़े अच्छे से क्लियर नजर आ रहा हो। और जी ये जो ये सारी पेंटिंग्स है ना, ये सारी पेंटिंग्स जो है मेरी सिस्टर ने जो है ना बेसिकली उन्होंने बनवाई थी और उन्होंने बनाई थी और मैंने उनको फ्रेम करवा दिया था। तो मुझे ना बहुत अच्छा लगता है जब room में काफ़ी ज़्यादा पेंटिंग्स हो ना तो मुझे पेंटिंग से भरा हुआ जो room होता है ना वो अच्छा लगता है। वैसे मुझे बड़ी सिंपल सा ना room अच्छा लगता है, भरी हुई चीज़ें नहीं अच्छी लगती। सो ये सारे उनके जितने भी मेरी सिस्टर के फ्रेम्स पड़े हुए थे मेरे पास, मैंने उन सबको पेंटिंग्स को फ्रेम करवाया है और मैंने एक वॉल ये प्रॉपर तैयार कर दी थी। पहले मेरे उस साइड पे भी था, वो मैंने खत्म कर दिया था, मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। फिर उसके बाद ये वाली मैंने यहाँ लगा दी थी और जी फिर ये आ जाता है मेरा बेड। ये बेड जो है बहुत सिंपल सा है, मुझे लाइट कलर्स पसंद होते हैं। तो ये जी, ये जो ये है ना बेडशीट, ये मैंने जो है ऑनलाइन ही परचेज की थी ट्यूलिप से, और क्योंकि मुझे ना सिंपल से फ्लोरा प्रिंट टाइप का चाहिए था तो मैंने ये अभी रिसेंटली जस्ट मैंने ये room tour के लिए मंगवाई थी और ये मुझे बहुत ही अच्छी लगी थी, मतलब सॉफ्ट भी है और मुझे इसका डिजाइन बड़ा अच्छा लगा था, सिंपल सा, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली जो है यहाँ पर मैं सोती हूँ और ये मेरा room का मतलब यानी मेरा पर्सनल बेड है, तो यहाँ पर मैं सोती हूँ। सो गाइज ये जो ये पेंटिंग है, तो मेरी मोस्टली चीजें जो है ना आप लोगों को मिलेंगी ऐसी कि जो ऐसी चीजें होंगी जो ऑनलाइन मैंने परचेज की हैं, क्योंकि ड्यूरिंग कोविड इतनी ज्यादा आदत हो गई है ना ऑनलाइन परचेजिंग की कि आपसे रहा ही नहीं जाता, फिजिकल जाके मुझसे शॉपिंग नहीं होती, तो ऑनलाइन देखूं तो मुझसे रहा नहीं जाता, मैं बस जल्दी से परचेज कर लेती हूँ। तो ये जो है ये भी मैंने ऑनलाइन ही मंगाया था और ये बहुत अच्छी क्वालिटी का था, मेरे बहुत टाइम से तकरीबन फोर इयर्स से मेरे room में लगा हुआ है और ये स्टिल न्यू का न्यू है, बहुत अच्छा है, तो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। सो गाइज अब जो है साथ में मैं आपको दिखा देती हूँ, ये है मेरा ऑटोमन। ऑटोमन के अंदर मैंने अपनी जो है ना कुशन्स कवर वगैरह जो है या साइड टेबल मैट्स, ये चीजें मैंने रखी हुई हैं ताकि जो है मेरे room की कोई भी चीज खराब ना हो, तो मैं वो चीजें अपनी यहीं पर रखती हूँ। और कारपेट्स तो यूजली मैं ना अपने चेंज करती रहती हूँ room के, तो मैं, मैंने तीन चार कारपेट्स जो है ना रखे हुए हैं और वो मैं चेंज करती रहती हूँ। तो कारपेट्स तो मैं आपको ना भी दिखाऊँ, आपको थोड़े दिन बाद फिर से चेंज मिलेगा। अच्छा जी, तो ये बेसिकली ये है मेरी वो साइड जहाँ पर जो है यहाँ पर नीचे जो है मैंने अपना नाइट क्रीम वगैरह और जो भी मेरी चीजें होती है ना यूज की नाइट केयर से, मतलब नाइट में जो स्किन केयर करती हूँ उसकी सारी चीजें मेरी यहाँ पर हैं। तो और यहाँ पर ये जो है ना ये मेरा एक जुगाड़ था गाइस, आप लोगों को होगा ये इसने क्या लगाया हुआ है। मैं ना अक्सर जब बेड पे बैठती हूँ ना तो फोन चार्ज करने का बड़ा मसला होता है कि यार कहाँ से करें चार्ज, उठा के दूर लगाना पड़ेगा। सो मैंने क्या किया, इसको पूरा बैग से ला के केबल को यहाँ पर मैंने अपनी एक्सटेंशन लगाई हुई है ताकि यहाँ पर मैं आराम से बैठ के जो अपना फोन चार्ज करते हुए यूज कर सकूं, ठीक हो गया। और जी ये है लैंप, ये लैंप भी ऑनलाइन ही ऑनलाइन ही सुगात है, ठीक है, ऑनलाइन परचेजिंग की सुगात है ये वाला लैंप। तो ये भी मैंने ऑनलाइन ही परचेज किया था, बट ये मुझे इस कॉर्नर में बहुत अच्छा लगा था। पहले मैंने सोचा था कि मैं यहाँ पर जो है ना प्लांट रखना चाहती थी, क्योंकि फिर मेरे दो छोटे बच्चे हैं पारो और सिम्बा, आप लोगों को पता ही है, तो अपनी कैट्स की वजह से मैं प्लांट नहीं रख सकती room में, तो इसलिए मैंने फिर डिसाइड किया कि मैं यहाँ पर लैंप रखती हूँ, तो मैंने ये लैंप रख लिया था। सो गाइज ये जो ये है, ये कर्टन्स जो है ये वेलवेट के मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे। पहले यहाँ पर ना ब्लाइंड्स थी, तो अभी रिसेंटली मैंने इनको चेंज की है और मैंने ब्लाइंड से कर दिया पर्दे, ठीक है, कर्टन्स कर दिया। कर्टन्स जो है ना मुझे बहुत ज्यादा अच्छे लगे थे ये वाले, मतलब मुझे शुरू से अच्छा लग रहा था कि यार पीछे लाइट सा एक कॉम्बो होना चाहिए और ना ऊपर फ्रंट पर थोड़ा सा डार्क होना चाहिए, तो ये वेलवेट के हैं और पीछे जो है शफून के हैं। सो ये बहुत ही मजेदार सा ना कॉम्बिनेशन लग रहा था, तो ये मैंने ये कर दिया। और यहाँ पर कई बार बैठ के मैंने लाइव वीडियो भी आप लोगों के साथ लाइव भी आई हुई हूँ। और यहाँ पर पहले जो है हमारे यहाँ पे एक ऑटोमन था, वो मैंने चेंज कर दिया। फिर उसके बाद ये सोफे कर दिए थे यहाँ पर, फिर ये सोफे हैं। और जी ये प्लांट्स जो है ना, ये जो ये डेकोरेशन पीस है, ये भी ऑनलाइन परचेजिंग की ही सौगात है, ये भी मैंने ऑनलाइन ही परचेज किया था। और ये सोफे जो है ना मुझे शुरू से बहुत अच्छे लगते हैं, लाइक बड़ा कंफर्टेबल होती हूँ मैं यहाँ पे इवनिंग में ना समटाइम बैठ के आप यहाँ पर जो है चाय पी सकते हो, बड़ा सुकून आता है कि जब मैं ना विंडो अपनी खोल देती हूँ तो पीछे मैं देखती रहती हूँ और साथ में चाय पी सकते हैं, इवनिंग टी आप एंजॉय कर सकते हो अच्छे वाली यहाँ पर। सो ये डेकोर भी वहीं से थे। और कैंडल, तो मैं कैंडल लवर हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगती है। लाइक मुझे जो कैंडल्स है ना, कैंडल्स इतनी अच्छी लगती है ना room में कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो मैं जब भी कोई बाहर जाता है ना तो मैं उससे कैंडल्स मंगवाती हूँ। सो ये कैंडल्स हैं, ये सारी कैंडल्स जो है बाथ एंड बॉडी की हैं और वहीं से मैंने मंगवाई हुई हैं। ये भी कैंडल्स हैं, ये भी मेरी कैंडल्स हैं, सब बाहर की हैं। और आ, साथ में उसके बाद जो है ये कर्टन्स जो है, ये तो मेरी बहुत ही फेवरेट प्लेस है ना मेरे room में। अगर सबसे फेवरेट प्लेस मैं बताऊँ ना तो वो ये मेरी यही जगह है। यहाँ पे बैठ के इवनिंग टी होनी चाहिए और थोड़ा सा पीसफुल माइंड के साथ बैठना है मुझे यहाँ पर, ठीक है। फिर ये आ जाती हैं मेरी सारी बुक्स, और ये वो सारी बुक्स हैं जो मैं पढ़ना चाहती हूँ, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिलता पढ़ने का। लेकिन कुछ कुछ इसमें से पढ़ी हुई भी हैं, ऐसा नहीं है कि मैंने बिल्कुल कोई बुक नहीं पढ़ी हुई। सो इनमें से कुछ बुक्स पढ़ी हुई भी हैं, तो जब भी मैंने कोई बुक रीडिंग वगैरह करनी होती है तो मैंने यहाँ से ले लेती हूँ। और ये सारी मेरी बुक्स है, यहाँ पर मैंने एक रैक बनवा के लगवा लिया था, तो ये भी ऑनलाइन ही आया था ये रैक भी। आप लोग कहेंगे कि फिजिकल जाके तो नहीं ले लिया इसने रैक, नहीं यार, मैंने ये ऑनलाइन ही परचेज किया था। फिजिकल मेरे से शॉपिंग होती नहीं है, मैं इस घर में सुकून से बैठ के शॉपिंग करने वाली मैं मैंने ठीक है। और जी ये सारी बुक्स हैं जो मुझे पढ़ने का बड़ा दिल करता है। और इधर नीचे भी जो है ना टीवी कंसोल में भी मेरी बुक्स लगी हुई हैं, ठीक है। ये भी बुक्स हैं, ये भी बुक्स हैं, ये सारी बुक्स हैं, ठीक है। और ये भी मेरी कैंडल्स हैं, ठीक है। ये सारी भी बाथ एंड बॉडी की कैंडल्स हैं। और कभी मैं वो वाली जला लेती हूँ तो कभी मैं ये वाली लगा लेती हूँ, तो डिपेंड करता है मूड। सो जब भी मेरा जो भी कैंडल बर्न करने का दिल करता है तो मैं वो बर्न कर लेती हूँ। और जी अब आ जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट जगह कि मैं वीडियोस बैठ के कहाँ पर एडिट करती हूँ और वीडियोस मैं कैसे बनाती हूँ, क्या करती हूँ। तो अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ अपनी वो जगह छोटी सी है लेकिन क्या ना मैं बहुत अच्छी जगह है, बहुत सुकून वाली जगह है। एक और चीज मैं आप लोगों को दिखा दूं कि <laughs> ये भी मेरा मेकअप बॉक्स है, ठीक है। सो ये भी मेरा मेकअप है। इधर जो है ये वो मेकअप है जो मतलब बहुत ओकेजनली यूज होता है, रेगुलर यूज नहीं होता, तो ये भी मेकअप है, ठीक है। और ये साथ में मेरी जिम बॉल है। एक्चुअली होता है ना समर में ना दिल नहीं करता यार जिम जाने का, तो फिर जब घर में जिम करना होता है ना तो ऊपर जाने का भी दिल नहीं करता। वैसे ऊपर जो है आप लोगों को होम tour में मैं दूंगी कि ऊपर जो है जिम है, छोटा सा है लेकिन क्या नाम है एक अच्छा जिम है, वहाँ पे एक अच्छी एक्सरसाइज हो सकती है। लेकिन जो है ये मैंने room में करती हूँ क्योंकि मुझे एसी में करना होता है जिम, ठीक है। तो ये जो है ना लाइट्स है एसी, इस पे आप लोग कमेंट करेंगे क्या ना एसी में एक्सरसाइज नहीं करते, मैं लाइट सा एसी रखती हूँ कि बस मुझे थोड़ी गर्मी ना लगे। तो ये मेरी जो है जिम बॉल है और उसके बाद आ जाए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैं एक्चुअली में वीडियो कहाँ पर बैठ के एडिट करती हूँ। तो चलें आ जाए मैं अब आपको वो भी जगह दिखा देती हूँ कि मैं वीडियो कहाँ बैठ के एडिट करती हूँ। सो गाइज ये मेरी छोटी सी जो है ना, छोटी सी जो है ना स्टडी टेबल है और यहाँ पर जो है मेरा ये लैपटॉप है और ये है छोटा सा जो है ना, तो बेसिकली दोनों ही काम आते हैं मेरे एडिटिंग में, ठीक है। अगर क्या नाम है आपको vlog ऐड करना है, एडिट करना है तो वो इस पे मैं आ जाती हूँ, लेकिन अगर आपको क्या नाम है कुछ थंबनेल वगैरह कुछ छोटा आ, कुछ डिजाइन करना है तो वो मैं इधर कर लेती हूँ डिजाइन, ठीक है। और ये तो ये तो मस्ट है क्योंकि इसके बगैर तो देखा भी नहीं ना जाता, <laughs> अंधेरा हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर भी मेरी थोड़ी सी बुक्स हैं, नीचे भी बुक्स हैं, थोड़ा सा पेंटिंग का सामान है और पेंसिल्स वगैरह ये सब जो होता है एक स्टडी टेबल पर, बस वही चीजें। और जी ये पेंटिंग, ये पेंटिंग भी जो है ना ये मेरी सिस्टर की है और इसको जो है ना मुझे अपनी सिस्टर की पेंटिंग्स यार इतनी पसंद है गाइस, तो मैं क्या करती हूँ कि जो भी उसकी पेंटिंग्स होती है ना मैं इसमें से सॉर्ट करती हूँ, अच्छा ये पेंटिंग्स ले लेती हूँ, ये ले लेती हूँ, और जो भी पेंटिंग मुझे अच्छी लगती है ना वो पेंटिंग लेके मैं फ्रेम करती हूँ, मैं घर के किसी ना किसी हिस्से में लगा देती हूँ। तो ये मुझे इतनी ज्यादा पसंद थी, बेसिकली टू सेट था, लेकिन यहाँ पर इतनी स्पेस नहीं थी कि टू आ सकती, तो लेकिन मैंने फिर ना ये वाली जो है एक यहाँ लगाई थी, एक घर में बाहर लगाई है, तो वो मैं आपको दूंगी होम tour में, तो वो अभी नहीं दिखाऊंगी। और यहाँ पर आ जाते हैं जी, ये मेरी कबर्ड्स हैं, यहाँ पर मेरे जो रूटीन के पहनने वाले कपड़े होते हैं ना, सारे क्लोथिंग वगैरह जितनी भी है वो सब यहाँ पर है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को देखना है कि मेरे वैनिटी और जी क्लोथ्स का और शूज का tour करना है तो उसके लिए भी आपको कमेंट सेक्शन में मुझे जल्दी से बताएं कि यार अपने क्लोथ्स का भी tour दें, तो फिर मैं आप लोगों के साथ अपने कपड़े और शूज वगैरह और मेकअप वगैरह भी शेयर करूंगी। तो जी ये तो अभी मैं आपको नहीं दिखाऊंगी, इसको जो है ना बंद रखना है, इसमें बहुत कपड़े हैं, बहुत कपड़े हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती, इसलिए मैं इसको भी नहीं खोल सकती। ये आप लोगों के लिए बनाऊंगी मैं नेक्स्ट वीडियो। अगर वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कहेंगे कि हाँ जी हमने आपके कपड़ों का tour भी करना है, तो why not, मैं आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूंगी। तो जी ये ये था मेरा एक छोटा सा room और यहाँ पर जो है मैं रहती हूँ, मोस्ट ऑफ द टाइम जो है मैं यहाँ पर स्पेंड करती हूँ, ठीक है। और एक चीज थोड़ी सी आपको लगेगी अजीब कि यार ये क्या चीज है, लेकिन मैं आपको दिखा देती हूँ कि यार ये मेरे ना डंबल्स हैं, ये डंबल्स हैं, तो अगर मैंने जिम नहीं ना जाना तो एक्सरसाइज के बगैर तो मैं रह नहीं सकती, मुझे स्ट्रेस होना शुरू हो जाता है कि यार मैंने आज एक्सरसाइज नहीं की। सो, ये सारी जो है ना वो मेरे जिम की जो मैंने डंबल्स हैं ऊपर से बेसिकली उठा कर लेके आई हूँ, अभी थोड़े दिन पहले ही लेकर आई हूँ। सो, ये सब मैं ऊपर से उठा के लाई हूँ, जिम से निकाल के लाई हूँ कि यार यहाँ पर जो है ना मैंने जब एक्सरसाइज करनी हो तो मुझे ये यहाँ पर अवेलेबल हो और मैं जल्दी से एक्सरसाइज करके यहीं रख देती हूँ, ठीक है। और ये है मेरी कैट का फूड, तो ये फूड मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि अभी मैं आप लोगों को मिलवाने वाली हूँ अपनी कैट से। तो होम tour के, room tour के साथ मैं आपको इस room में रहने वाले मेरे और कौन-कौन से लोग हैं उनसे मिलवाती हूँ। तो जी आ जाएं। तो सबसे पहले जी ये है सिम्बा।
ठीक है, ये सिम्बा है, ठीक है। इसके बगैर जो है ना ये room इनकम्प्लीट है, ये कम, room कंप्लीट नहीं होता जब तक इस room में सिम्बा नहीं होता। सो, ये सिम्बा है। और अब मैं आप लोगों को मिलवाती हूँ पारो से, तो पारो भी यहाँ पर है, मैं भी आपको पारो से भी मिलवाती हूँ। सो गाइज ये है मेरी छोटी सी छोटी सी पारो, ये देखिए जी, ये है मेरी छोटी सी पारो। और ये बहुत छोटी है अभी, है ना, तकरीबन जो है आई थिंक एट मंथ की है, अभी बहुत छोटी है। और आज ही जो है ना मैंने इसका फेस जो है नीट किया था, क्योंकि फिस्कर है ना तो इसके आंखों में जो है ना ब्लैक ब्लैक सा आ जाता है, तो इसका मैंने आज फेस साफ किया। तो गाइस ये देखें, ये है मेरी छोटी सी पारो और ये बहुत प्यारी है। जाओ। सो जी अभी इनका हो रहा है रेस्ट का टाइम, तो इन्हें इस टाइम जो है ना बड़ी तंगी हो रही है कि मैं room में क्या कर रही हूँ, इनको तंग कर रही हूँ। सो गाइज ये था मेरा छोटा सा room, और कैसा लगा आप लोगों को मेरा room जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताएं। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है, मेरा vlog अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप चैनल पर न्यू है। और तो बस यही छोटा सा room था, तो मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अपना ढेर सारा ख्याल रखना और मुझे दुआओं में याद रखना। Bye bye.